दोस्तों, क्या आप कोई नया सनग्लास खरीदने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आप ऑलरेडी कोई पर्टिकुलर टाइप का गॉगल खुद यूज़ कर रहे हैं? तो आज के इस वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस अल्टीमेट sunglasses बाइंग गाइड में शायद आपका नज़रिया बदल जाए। आइए पॉइंट वाइज बात करते हैं। जो पहला पॉइंट है that is what are polarise sunglasses. आजकल मार्केट के अंदर ये नए polarized sunglasses के काफ़ी चर्चे हो रहे हैं। वैसे ये जो टेक्नोलॉजी है ये कोई नई नहीं है। जो polarized ग्लासेस होता है उसमें एक स्पेशल लेंस होता है, उसके अंदर लगा होता है हॉरिजॉन्टल लाइट फिल्टर। जब भी आप गाड़ी चलाते हैं, गाड़ी के हुड में से जो रिफ्लेक्शन आता है, रोड के सरफेस में जो रिफ्लेक्शन होता है, that is known as horizontal light. अगर आप बोटिंग या फिर स्विमिंग गए होंगे तो पानी की सतह के ऊपर जो हार्श सनलाइट रिफ्लेक्ट होकर के आपके आँखों में चुभन पैदा करती है, that is also horizontal light. मतलब एक चीज़ हम समझ सकते हैं कि जो Glare होती है, जो अनवांटेड लाइट होती है, वो ज़्यादातर होती है Horizontal light. और जो polarized सनग्लास होता है वो पर्टिकुलर उसी Horizontal light को जाके ब्लॉक कर देता है, उसको कट कर देता है और आपके आँखों के कंफर्ट को कई गुना बढ़ा देता है। नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं, that is polarised versus non polarised. आपके लिए कौन सा सही है? देखिए, अब जो Non Polarized glasses होते हैं ना, ये बड़े सस्ते होते हैं, बेसिक होते हैं, कहीं पे भी आपको मिल जाते हैं। अगर आपका काम ज़्यादातर नॉन ग्लेयरिंग सिचुएशंस में है तो आप Non Polarized glasses ले सकते हैं। लेकिन मेरा पर्टिकुलर मानना ये है गाइस कि आजकल है ना, हज़ार पंद्रह सौ रुपये के बजट में आपको अच्छे अच्छे polarized glasses मिलने लगे हैं। तो क्यों ना इतना कम अगर प्राइस डिफरेंस है तो ऑलरेडी एक बढ़िया polarized ग्लास ले लिया जाए। और इस तरह के कुछ बढ़िया sunglasses के अफिलिएट बाइंग लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर फर्स्ट कमेंट में देने की कोशिश करूंगा, जाके उनको एक बार अवश्य चेक करें। काफ़ी अच्छे अच्छी वैरायटीज़ आ चुके हैं अभी मार्केट में। आइए बात करते हैं next point, that is UV cut. अब गाइस क्या होता है, जो जनरली जो ब्रांडेड अच्छे polarised ग्लासेस होते हैं उसमें UV cut का फीचर होता है, लेकिन ये ऐसी कोई इसकी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी नहीं है कि पोलराइज है तो UV cut होगा ही। तो यहाँ पे आपको ये चेक कर लेना है कि जो भी polarized ग्लास आप खरीद रहे हैं उसके अंदर यूवी ब्लॉकेज का जो फिल्टर है या जो कोटिंग है वो ऑलरेडी लगाया हुआ हो। आइए बात कर लेते हैं next point, that is clear glasses. दोस्तों, अगर आप नाइट ड्राइविंग ज़्यादा करते हैं, नाइट को बाइक या कार चलाते हैं, तो क्या क्लियर ग्लासेस आपको मिलते हैं? जी हाँ, मैं यहाँ पे ये पर्टिकुलर ग्लास यूज़ करता हूँ। ये थ्री एम का है, बहुत सस्ता है। ये एक्चुअली सेफ्टी ग्लास होता है और आपके आँखों को जो है, जो धूल मिट्टी होती है, कंकड़ उड़ते हैं रोड पे, उनसे प्रोटेक्ट करता है। लेकिन इस तरह के क्लियर ग्लासेस में क्या आपको polarised मिल सकता है? तो इसका आंसर है जी हाँ, लेकिन ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि क्लियर के अंदर जो polarised हैं वो आपको जनरली रेडीमेड नहीं मिलते। तो ये जो है आपको आपके ऑप्टिशियन से जाके बनवाने पड़ेंगे। तो अगर आप रात को बहुत ज़्यादा ड्राइव करते हो और आगे से जो हाई बीम की जो Glare होती है उससे अगर आप परेशान होते हो तो क्लियर के अंदर polarized glasses का जो ऑप्शन है इसको आपके ऑप्टिशियन के साथ में ज़रूर डिस्कस करें, वो आपको बना देगा। एंड I think अगर आपका यूज़ ज़्यादा है रात को तो वो वर्थ रहेगा आपके लिए। अगर इस तरह के clear glasses readymade polarise filter के साथ में मुझे कोई मिलते हैं तो उसके लिंक देने की ट्राई करूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, एक बार जाके चेक कर लेना। अभी बात कर लेते हैं next point, that is fakes in the market. जी हाँ, ये वैसा ही है जैसे हम डेढ़ सौ रुपये के अंदर रे बैन के ग्लासेस लेते हैं और ओरिजिनल जो आते हैं वो तो तीन चार हज़ार पाँच हज़ार के आते हैं। तो आजकल जो है मार्केट में क्या है कि हर ब्रांड अपने sunglasses के ऊपर है ना पोलराइज लिखने लगा है। हालांकि polarised होता नहीं है, सिर्फ लिख देते हैं polarised, और हम भी जाके ख़रीद लेते हैं क्योंकि हमको एक तो पता नहीं होता कि इसको टेस्ट किस तरह से करना होता है। तो गाइज़ मैं जो है आपको तीन टेस्ट बताने वाला हूँ इस वीडियो में, जिनका यूज़ करके आप चुटकियों में पता लगा सकते हैं कि आपके जो ग्लासेस हैं वो वाकई में polarised है या नहीं। पहला मेथड होता है टेस्टिंग कार्ड। एक छोटा सा कार्ड होता है जिसके ऊपर आ, कुछ पर्टिकुलर आकृतियाँ आ जाती हैं अगर आप ओरिजिनल polarized glasses से देखते हैं तो। पर इस तरह के जो कार्ड है ना ये जनरली शॉप्स में होते हैं, तो हम दो और दूसरे मेथड देख लेते हैं जो आप घर के ऊपर ट्राई कर सकते हैं। जो दूसरी मेथड है उसके लिए आपको कोई भी लैपटॉप, डेस्कटॉप या कोई फ़ोन भी ले लो, उसका जो डिस्प्ले है उसको आप एक पर्टिकुलर वाइट फैशन के अंदर ऑन कर दो। जैसे मैं यहाँ पे माई कंप्यूटर खोल लेता हूँ और आपके जो भी sunglasses हैं उनको आप आपके स्क्रीन के सामने रख के एक पर्टिकुलर वे में ट्विस्ट करो। अब आप देखेंगे कि जब भी जो ग्लासेस हैं वो पर्टिकुलर एंगल में ट्विस्ट किए जाते हैं तो आपका जो डिस्प्ले है वो दिखना बंद हो जाता है, डिस्प्ले ब्लैक हो जाता है। और जी हाँ, मैं आपको एक चीज़ याद दिलाना चाहता हूँ कि ये जो ट्रिक है ना, ये एलसीडी या फिर टीएफटी मॉनिटर के साथ में ही काम करेगी। AMOLED डिस्प्ले के ऊपर ये जो चीज़ है ये काम नहीं करेगी। तीसरा मेथड हम देख लेते हैं, अगर आपके पास में दो जो है polarized glasses हैं तो दोनों polarized glasses आपको लेने हैं और उनको एक दूसरे को क्रॉस मेथड के अंदर पकड़ना है, मतलब एक दूसरे के अंदर से आपको देखना है। और जब भी दोनों ग्लासेस क्रॉस में आएंगे, 90 डिग्री में आएंगे, तब आप देख सकते हो कि इसका जो विजन है ये ब्लैक हो जाता है। मतलब दोनों भी जो पोलराइज फिल्टर्स हैं जब एक दूसरे को काटने लगते हैं तब इसमें से दिखना बंद हो जाता है। तो यहाँ पे आप पता कर सकते हैं कि आपका जो पोलराइज ग्लास है वो ओरिजिनल है या नहीं। बात कर लेते हैं next point, that is problems with polarise glasses. भाई तारीफ़ें तो बहुत कर लिया, पोलराइज खरीदने का आपने बन लगा बन बना लिया, लेकिन polarized glasses में कुछ कमियां होती हैं, उनको ऊपर भी बात करना ज़रूरी है। तो गाइस यहाँ पे क्या होता है, जो polarized glasses होता है ना, इनकी डिस्प्लेज मतलब जो डिजिटल आजकल हम गैजेट्स यूज़ कर रहे हैं उनके साथ में बड़ी दुश्मनी होती है, क्योंकि जो डिस्प्लेज होते हैं उनके खुद के अंदर एक पोलराइजिंग फिल्टर होता है। मैं एलसीडी या फिर टीएफटी मॉनिटर्स की बात कर रहा हूँ। और इस तरह के जो डिस्प्ले है ना, जैसे मान लीजिए आप पेट्रोल पंप के ऊपर फ्यूल भराने गए तो उसका जो मीटर होता है वो आपको क्लियरली नहीं दिखता, फिर आपको ग्लासेस उतार के देखना पड़ता है। या फिर मोस्ट अनोइंग जो मुझे खुद को लगता है दैट इज़ स्मार्ट वॉच. अगर रेगुलर आपका कोई बजट स्मार्ट वॉच है तो इसका डिस्प्ले भी पर्टिकुलर एंगल में आपको कम्प्लीटली ब्लैक दिखेगा, फिर आप बोलोगे यार घड़ी ख़राब तो नहीं हो गई मेरी कहीं। तो इस तरह से छोटे छोटे अनोइंसेस होते हैं। हालांकि ये जो स्मार्ट वॉच वाला प्रॉब्लम है इसका काफ़ी ईजी सॉल्यूशन है। मैंने भी Samsung Fit 3 ख़रीदा रिसेंटली, जो कि एक AMOLED डिस्प्ले के साथ में आता है और उसका डिस्प्ले बिल्कुल अच्छी तरह से दिखाई देता है, फिर चाहे आपके ग्लासेस polarised हो या फिर Non Polarized हो। वैसे फिट 3 का अगर आपको रिव्यू चाहिए तो आई बटन या डिस्क्रिप्शन में जाके आप एक बार चेक कर लेना। तो दोस्तों इस तरह की जो छोटी-छोटी अनॉयंसेस हैं, छोटी-छोटी बातें हैं, इनके साथ में हमें थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। लेकिन जैसे कहा जाता है ना, हमारी आंखें बहुत ही कीमती हैं, the eyes are absolutely precious. तो आई थिंक ये छोटे-छोटे एडजस्टमेंट जो है ना आपके आँखों के लिए तो आप कर ही सकते हैं। दोस्तों इसी तरह के कुछ कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करके चाहिए तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा एवरीडे टेक का प्लेलिस्ट। इस कार्ड के ऊपर डायरेक्टली क्लिक करके आप आज कुछ नया सीख सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.